अजमेर जिले के निकटवर्तम पंचायत समिति श्रीनगर। पंचायत समिति श्रीनगर में पंचायत राज चुनाव के दौरान पंचायत समिति की 21 सीटों पर भाजपा और कांग्रेस में कांटे की टक्कर देखने को मिली। यहां पर भाजपा और कांग्रेस के बीच मात्र एक सीट का ही अंतर है। भारतीय जनता पार्टी ने यहां पर 10 सीट पर जीत हासिल की है, वहीं कांग्रेस पार्टी ने 11 सीटों पर जीत प्राप्त कर यहां पर बहुमत प्राप्त किया है। कांग्रेस को जीत दिलवाने वाले पूर्व विधायक महेंद्र सिंह गुर्जर के घर से ही प्रधान की मजबूत दावेदारी मानी जा रही है। श्रीनगर पंचायत समिति में कांग्रेस को बहुमत मिलने से पूर्व विधायक महेंद्र सिंह गुर्जर की साख फिर से बढ़ गई। हालांकि भाजपा सेंधमारी में जुटी हुई है। अजमेर में घोषित किए पंचायत समिति श्रीनगर के कुल 21 वार्डों में से कांग्रेस को 11 और भाजपा को 10 सीट पर जीत मिली। चुनाव परिणाम को देखते हुए दोनों ही दलों ने अपने अपने प्रत्याशियों की बाड़ेबंदी को सख्त कर दिया। पूर्व विधायक महेंद्र सिंह गुर्जर की पत्नी कमलेश ने वार्ड नंबर 10 से चुनाव मैदान में भाग्य आजमाते हुए भाजपा उम्मीदवार चित्रा को 312 वोटों से पराजित किया। उनकी पुत्रवधू नीतू गुर्जर, पत्नी लोकेंद्र सिंह गुर्जर ने वार्ड नंबर एक से भाजपा की सुनीता यादव को 19 वोट से परास्त कर दिया। दोनों ही सास बहू इस चुनाव में विजयी हुई। इधर पूर्व विधायक रामनारायण गुर्जर की पत्नी तारा देवी वार्ड नंबर छः से चुनाव मैदान में उतरी। भाजपा की उषा कंवर ने 18 वोटों से उन्हें पराजित कर दिया। पंचायत समिति श्रीनगर में कांग्रेस को बहुमत मिलने पर पूर्व विधायक महेंद्र सिंह गुर्जर की पत्नी कमलेश गुर्जर अथवा पुत्रवधू नीतू गुर्जर ही प्रधान पद के लिए मजबूत दावेदार के रूप में सामने आ सकती है। ऐसे में माना जा रहा है कि नीतू गुर्जर को प्रधान पद को लेकर कांग्रेस उम्मीदवार बना सकती है। वहीं दूसरी ओर भारतीय जनता पार्टी ने यहां पर 10 सीटें प्राप्त कर कांग्रेस के सामने चुनौती खड़ी कर दी। रामस्वरूप लांबा जो नसीराबाद विधानसभा क्षेत्र के विधायक हैं, वह जोड़ तोड़ में लगे हैं कि कहीं से भी एक वोट उन्हें मिल जाए और वह अपना बोर्ड यहां पर बना ले। अब कल देखना होगा कि यहां पर वोट किस करवट बैठता है और कौन बोर्ड बनाता है।